चारधाम यात्रा को लेकर इन दिनों श्रधालू की आज तूटते दिख रही है क्योंकि एक बार फिर से उनके हाथ निराशा लगी है वैसे ही चारधाम यात्रा में बढ़ती भीड और स्लोट फुल होने को लेकर यात्रा की ओफलाइन रेजिस्ट्रेशन बंद की तारी को और आगे बढ़ा दिया गया है यानि कि अब ओफलाइन रेजिस्ट्रेशन 31 माई तक के लिए बंद कर दिया गया है पहले 19 माई तक के लिए रेजिस्ट्रेशन बंद किया गया था और उससे पहले 15 और 16 माई को बंद किया था जोसे दूर दराज से आय श्रधालू की उमीद पर पानी फिर गया है अभी तक बहुत से श्रधालू रेजिस्ट्रेशन शुरू होने के इंतजार में आसपास के होटलों में रुके थे लेकिन अब सीधा 10 दिन के लिए रेजिस्ट्रेशन बंद कर दिया गया है जो कि लंबा समय है और 31 मई के बाद रेजिस्ट्रेशन चालू हो जाएंगे इसकी भी फिलहाल कोई गयारंटी नहीं है परेचन विभाग की ओर से स्लोट फुल होने को लेकर ये फैसला लिया गया है वैसे तो अब तक 25 लाग से ज्यादा शरधालू रेजिस्ट्रेशन करा चुके हैं आपको बता दें कि यात्रा के लिए हरिद्वार में भी 20 काउंटर बनाए गये थे इसी को लेकर मुख्यमंत्री पुशकर सिंग धामी ने अधिकारियों के साथ यात्रा को लेकर बैठकी जिसमें उन्होंने चार धाम व्यवस्था को दुरुस्त करने और बिजली पानी की व्यवस्था को लेकर दिशा निरदेश दिये हैं इस बार यात्रा में बहुत अक्यदिक सर्दालों का और दिथे आत्राइओं का आना हो रहा है इसलिए एजल ब्यवस्था सुनिश्चीव तरने के लिए की जगा जगा एजल की ब्यवस्था हो कहई कोई परिसा नी नहोगा साथ में बिजली की व्योस्ता भी पूरी तरह से 24 गंटे सप्लाई मिले और अन्य जो हमारे अती बिष्टी है या स्वास्त की सेवाएं हैं उन सभी पर आज हमने समिच्छा की है और लोगों को कुछ फुटपुट जाम की स्थिति का भी सामना करना पड़ा है तो इसलिए अभी यह तै कि 31 मही तक आफ-लाइन रेजिटेशन नहीं होगा तो कि यात्य दिय की यात्रियों की संख्या है और जो पिन्हों ने ओनलाइन रेजिटेशन किया है अभी वही यात्रा कर पाएंगे और 31 महीं के बाद यात्रा वियुस्तित होगी तो आगे का फिर उसके हिसाब से नियो जन करेंगी लेकिन सीन धामी ने लंबे समय से बहार से आईश रधालू को दर्शन करवाने के लिए विवस्था बनाने का आशवसन दिया है जिसको लेकर शासन से लेकर प्रशासन तक जुड़ गया है आपको बता देए कि अभी 10 तारिक से चारधाम यात्रा की शिर्वात हुई है